अलो स्टुडेंट्स वेलकम मैसल दिनेश तर हाँ है एक्जसाइज सा वीडियो आनी या वीडियो मद आपन अनिमल क्लासिफिकेशन चाप्टर ची कम्प्लीट एक्जसाइज इते डिसकस करना रहो या वीडियो मदे ठीक है तर पहला कोश्चन आहे मग आइडेंटिफाइ मी आयाम डिप्लोब्लास्टिक और सिलोमेट वीच फाइलम फाइलम डू आई बिलॉंग टू ठीक है तरह तरह आएजसाइटी बगा तुम्हाला हाजो इते क्लासिफिकेशन चाप्ट डिला है चावरुन तुम्हाला मदत मेंड़नार ठीक है कारक्टर स्टिक सरद दिलिया है आणि इतना सुद्धा तुम्हाला लक्षे तिनर की काय क्यरक्टर स्टिक आहित आनिमल्स चे वीचार लगाया कि आयाम डिप्लोब्लास्टिक और असीलोमेट ठीक है तरह बगाओ इतना असीलोमेट कुंते है तिनस फाइलम साहित कि जे असीलोमेट आए पोरिफेरा निड सैंद गाल तरह डिप्लोब्लास्टिक है और स्लेंट राठ आ अहित सीलेंट। राठ थे ठीक है डिप्ल आए आज अपले वीचार लेगाया एंद्प्लोब्लास्टिक आनिम्लोमेट काई तर आंसर इना राव फाइलम निड़ आरिया कि फाइलम सिलेंट राटा ठीक है कारण त्यंचा मद रिप्लोब्लास्टिक अन्य असिलोमेट क्यरेक्टर्स आहे सेकंड आहे माई बॉड़ी इस रेडियली सिमेट्रिकल वाटर वस्कुलर सिस्टीम इस प्रेजेंट इन माई ब अंचा मदे फक्त वाटर वस्कुलर सिस्टीम आए जोना सिला थी तुम्हाला दिला होता कि एजे इका अनो डार्म साहे तेज अचा मदे आस्ते वाटर वस्कुलर सिस्टीम अलिए टिक है आता वोटर्वसकुलर सिस्टेम जए तिक है असते तरही सिक है अन्ना पानिया ताय सोपी घ्ली है दूसरा बॉडि पार्ट करे ने आंड करने साथी ओसे जाला आपन ड्रायंस एक तो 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 ते करने साथी वश्कुलर सिस्टीम हो स्टे मए जिंद आपने है blood humans मढखे ठीक है तरह दोम प्लांस मदे बगलतर प्लांस मदे है वसकुलर सीस्ट्म फक्त प्लांस मदे थांचा मदे तोन टीश्युज असता ट्रेम प्लांस तुम्त तम्स चय आनिमल्स आएद कि आणचा मदे वाटर वस्कुलर सिस्टीम है मंजे पाने चा मदतीने जे अन्ना आनी फुड है ठीक है तैंची ने आन एका पॉड़ी पार्ट करूं दूसरा बॉड़ी पार्ट करें ठीक है इतुझ दर सम्झा तैयार होता से लगना च्छिशरीरा तनना मक कि कुटल ही आनिमल्स मदे पाहला मिडत नहीं फक्त इका अनो डर्मेटा मदले जे आनिमल्स है या फाइलम मदले तेच आनिमल्स यांचा कड़े वाटर वस्कुलर सिस्टीम है ठीक है त्या मड़े वाटर वस्कुलर सिस्टीम मदला तर इका अनो डर्मेटा से तव ठीक है ठीक है यह बड़ वाटर व्रस्कुलर सिस्टीम सुधा तितल इथे आला है परन्तों इथे इथे सिल्यबस मद नाई है तुमच्या ठीक है प्रणाचा आंसर लक्षा तसुध्या कि इकाइनों डर्मेटा है ठीक है फाइलम आहे इकाइनों डर्मेटा बरबगा इथे काई वि सिमेट्री अडर्स मद यह पाहला मिड़ते ठीक है तर रेडियल सिमेट्री सुधा है वाटर व्रस्कुलर सिस्टीम सुधा यह उन इकाइनों डर्मेटा है यह उड़ा तर कंफर्म दला कुड़े काई है मदे कि आयाम रेफर्ड एज फीश दो आयाम नॉट वाट इस माइन स्टारफिष मननन तर बहुत फीश एटांसर ही स्टाारफिश ठीक है काराइंति है विचलते जाहिए अंहाँ आयम रेफर्ड एज फीश मला हाँ hail जाहिक क बीत नायी then Maatta courts Alta सो आंसर आए स्टारीश स्ञानी खुआ खिंगा आई लिव इन हीति स्मॉल एंटेस्टाइञ की स énभाने मैं प्लाटी हल्मेंथ्य दूसरी अघके लुज लिए अज़नी मेंट्येस्य यहां यहां अपले इंट्रती रोब्ण काबर करंगें एनिमल्स चा थो बोस्टली यूमन्स चा स्मॉल इंटेस्टाइन मदे असतो ठीक है बग हाँ आपले इंटेस्टाइन मदे सुद्धा असतो आणिये कश्या है आणकी एंडो पारासाइट सुद्धा है ठीक है शर्राचात मदे असना रहे अनि तेज आपले लेए विचारल सुद्धा है कि मेट थ्रेड लाइक बंजे घागा सथी बॉड्य थ्रेड लाइक बॉड्य ठीक है मघ कूटला फायलाम है तर आशके हलमिंतेस सक ले लेंटेस तो त्रन नेक्स्टपैमग ऑड़ आम मटिसेल्डर तेक है मिल्टी सोल्डर है यह तेशी इन माइ बोडी वाट इस नेम आफ तुम्हाल आधी सुधा सांकित लेकि शेल असतात आपने बॉडि मद अ पासंग जूडून टिश्यू बनता ठीक पाषण टीशु टीशु न न तर ओर्गन न तर ओर्गन न तर ओर्गन सिस्टीम ठीक है अश्य सहडोर्ड आनिमल्स इवाल्व उद गिले मग सगडल आता भगा फक्तस तेल साह मतला है टीशू उगरी ना यह है है बोडी मदे ठीक है टीशू नाइए बन्जेज तुमाल लक ठीक है टान तर ओके मझे एवड लक्षा ताल असल तुम्हाला ठीक है मग पोरिफेरा आणी निड़ा रहे एंच दर भगाल तुम्ही तर इथे तुम्हाला दिलाया भगा कि मल्टी सेल्लर आहे आने टीशू आर नॉट फॉर्म ठीक है अंसर एतो फॉर्म पोरिफेरा ठीक है अगे टीक है तर अंधर सेकंड कोश्चन है राइट दे क्रेक्टर सफ फीच अफ फॉलविंग अनिमल्स विद्धी हल्प आफ क्लासिफिकेशन चार्ट अथा क्लासिफिकेशन चार्ट कुटला है तरहाज तुम्हाज आए हाँ है क्ला ठीक है तरह यहां क्या चार्ट चा बेसिस वर तुम अधर है जे आनिमल्स इते आहे हैंसे क्लासिफिकेशन कराएच है ठीक है तरह पहला आए भगा बात स्पॉंज ठीक है आथा सगड़े जे सपॉंज सारक इनिमल्स अंधर और पोरिफेरा मदिये तर तरह यहां जो आंसर सबूँआ दोचिणीड सिर्फ सबूंडव पिलान चैना Bryce लेजालन आणि ए तक्रों क्लासिफिकेशन लिएंद ऊवंधें क्लासिफिकेशन लेएंद ट्रों पूदे लस्нова पूडएबर कीगडम आई लिगा ठीक है अपने ये अपने कसे चाथ चार्ट रहाच चाक चापकर आह अदी येशा्याथ फाईलम लिए ये लिघाजीश कीणемся तर्फ नमबर जाए चाहा अस्यमेट्रिकल बॉड़ी थर्ड नमबर जाए चाहा चलो मेट्स ठीक है तश्टान की इतले सुद्धा काही कारेक्टर सुमेट ताको शकता ठीक है फूर्थ नमबर जाए चाहा अस्टिया निया अस्कुला प्रेजेंट अस्ताथ पोर्स चाहला प्रेजेंशन ते अस्टियमेट्र मेल जाए चाहां वयुए चाहा चाहाता अस्टिया चाहरे कशirasडे कि अस्टिया चाही नमबर जाताई चाहा चाहां यहांमेट्स पाके चाहीं Okay था काई चैन्ट प्रश्चे लेंट प्रेजेंट सेग्मेंटेड बॉड़ी आहे तर्व एक एक पॉइंट लाए चीटी थे थे तर्व अधिन्ट नेक्स्ट नेक्स्ट रहे रोहु तर्ब बगार बगाल तर्ट यता ख्लास्स मधी यह थे ठीक है जो किया है पाइसेस पाइसस मधि जह फीश अमझे रुखु तर टी ये ते वह ते हैं लीत लिव लगने आधी क्लास मधि युन पाइसस लागह सब फ्प्पाइलम सब्फाइलम वरि टी ब्राट टीजिका आजी फाइलम यहां कॉर डेटा और गूंग अनी आनि किंग्डम यह यहां था अंतर चै तुम्हें इतुनस लिव शकता काई ये क्यारक्टर आहे ते सग्ड़े सांगा ची कि ये आर कोल्ड ब्लडेड त्यान तर दे लिव इन मराइन और फ्रेश वाटर ठीक है त्यान तर दे आफ पेर्ड अन पेर्ड फीन्स ठीक है एक्जो स्केलेटन बंजे इतलेस तुम्हें य जी क्यारक्टर सायते छोटे-छोटे एक दोन एक दोन शब्दात लिव शकता ठीक है खुप मोटल लियाएचे नाए सिंपल साध लियाएचे दसा की देहा दीजार कोल्ड ब्लडेड अनिमल्स ठीक है सेकंड देर बोडी इस पिंडल शेप्ड बस येवड लिव तरी चाले ठीक है देहा पियर्ड अन पियर्ड फिंस ठीक है बाखी सांगा जी गरज नहीं देहा एक्जो स्केलेटन इन फ़र्म आप स्केल अन एंडोस्केलेटन इस और बोनी डेस्पिरेशन ओकर विस्ट गिल्स नल युदस लिएचे चारपस पॉइंट्स ठीक है तार नेक्स्ट विएंग्विन आथा पेंगविंग्विंगा है तो यह तो एउज मदें ठीक है जिस अफ़ बाखी चे आता फ्राग ये तो एंफिबिया मदे ठीक है अंथ बागी इस माला आपन ट्लाश secular सब्सक्राइलय कर अदर अनी लिए चेंड़ने च्छोटे च्छूटे जर्ण परिकें हैविद ये नहीं थे मैं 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 लिया मुंड ओके सरय क्लास इनठेट इंपोर्टन कि भुआ ते ठीक है तरसे तुम्हें जी करेक्टर साइटे सांगु शकता है डिजिट्स आर प्रोवाड़ेट वित लॉज चार क्यों आप पाच करेक्टर्स लिहाई चे में ली ठीक है तरसे मैं मैं लिया मदे मामरी ग्लांस आर प्रेजेंट तांतर दीज आर वार्म ब्लडेड तांतर ब वराद क्लास देखर होगे दोड़्यव चेंज्सन आइनिमाल ग्लाासिफिकेशण? तुम्हेंड आते तुम्हाला बेसीकली जी क्लासिफिकेशन ची हिस्ट्री आए ती सांगाई ची आप्यों से ज़न या के सबस्मांगी चैने तो है तो आध भार्ण कोस्ट्रीं का अपला की कशिकाए प्रोग्रेस होत गे लिए आनिमल क्लासिफिकेशन मदे ठीका मझे प्रो ऑबूद दो प्रोहर स्यव चीडगे इन अनिमल धिलकरि मैं ऌनग गिलेख सतका सदुर्वारे लिख दीडव स्परफॉर्षेंटी कि अरिस्टोटल तो टिक है अरिस्टोटल वोज दे फर्स्ट टू परफॉर्म अनिमल क्लासिफिकेशन ओके एंड इस इस अरिस्टोटल क्लासिफिकेशन इस नोन अज आर्टीफिच्छल मेथड ठीक है फर्स्ट पॉइंट लिया आता बहुत जो कुशेन आए हां तुम्हें पाथ तीन मार्क साथी मेभी यह शक्तो जात तुम्हें सा पॉइंट लिन अप्लेक्शी तसतो ठीक है सो मग्या जे सा साइच है तुम्हें को सब्सक्राइब वा नजरे तुन वन ना ठीक है तर आता तीन मार्क साथी पैक्षित अस्ता पहला पॉइंट रहा असनर ठीक है and this classification is known as artificial method ठीक है सेकंड लिहा कि बिसाइड्स artificial method of classification ठीक है सेकंड पॉइंट बिसाइड्स आर्टिफिचल अला अंडरलाइन करूंठेवा बिसाइड्स artificial method of classification was followed by theophrastus pliny john ray lineage एक्सिट थीक है keeping lab 9 सिस्टीन वांस फ्लासिफिकेशन फ्लॉड counselors टैकासा होज गेलत कि अबला थे सहंगाए सखडे आज तर आले सखडे शक्रीनिघर इसक्रांव सोरी प्छाट्री तो ने नेंट्र शिस्टीम प्लासिफिकेशन फ्लॉड्स थर्ड पॉइंट ठीक है थांदर फॉर्थ लिहा कि नाच्रल सिस्टीम आप्लासिफिकेशन वस बेस्ट वन वेरियस क्राइटिरिया लाइक बोडी और्गनाजेशन टाइप अब सेल्स क्रोमोजोम बायो केमिकल प्रपरिटीज एक्सेटरा ठीक है थांदर फॉर्थ पॉइं लिहा कि बाई इस ताइम ठीक है शिस्टीम आफ क्लासिफिकेशन बेस्ट वन एवलुशन वस अल्सो ब्रॉट इंटो प्रैक्टिस ठीक है और वस यूजड वाई डॉब्जैंस्की अंड मेयर अफिप पॉइंट होना अनि 6th पॉइंट लिहा नंतर रिसेंटली काल हुज ह अल्सो प्रोपोस्ट दा अनिमर क्लासिफिकेशन ठीक है तरशा पले तेने सा पॉइंट्स तुम यह क्वेशन मदे लिए लिए हो शकता ओके त्यांदर नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन है वोट इस दे एक्जाक्ट डिफ्रेंस बिट्विन ग्रेड्ड ऑफ अहीं का आए थे प्रोपर असे डिफरेंसेट नाये कराएं चाहरा तुम मी याज सुद्धा आजी चाहरे शर्वान मदे जाणेट लाए प्रेजेंटेशन की नोट्स वगरी आशे काई पूरावनार नहीं है कारण जेवड़ तुम्हीं आंसर्स लिए प्रैक्टिस कराल काई क्वेशन काई ती ते आंसर मदे अफ्यक्षित है किती पॉइंट्स ले आएचे कशे लियाएचे जो पर इन्थे तुम्हीं किसोता प्र अंडरलाइन करूं ठेऊ शकता कि जने करूं वास्तान तुम्हें दोड़ा खालन जाना कि वा तुम्हें दे नोट्बुक मदे लिहून गया बंजा तुम्हीं प्रैक्टिस देकी लोनार लिलनाची आणि काई नेमका असाला पाई जा आंसर ते सुद्ध तुम्हाल लक्ष डिफ्रेंशीट के लगेला एक प्रकारे मंजे बगा जे जान चे फक्त जे पर सेल चे फंक्षिन आए ते जर मझे जा अनिमल्स मदे फक्त एकत सेल असे ठीक है एकत सेल असे आज तो सगड़ काम काज करता सेल त्याना आपन प्रोटोप्लाजिमिक मठल जान चा मजे मल्ति आपन टीशू जे शेल टीशू ग्रेड और्गनाजेशन मठल ठीक है नंतर पूर्डे टीशू ओरगन ग्रेड मंजे इस आपन आनिमल्स टिफ्रेंशीट के ला है वेगवेगड़ तुम्हीं हाग रूप मदे तुम्हें आग रूप मदे काबर तुम्हा बदे पाम करता त तुम्हें चाहां और गन करता तुम्हें टिश्व काम करता असा तैना वेगवगड़ के ला मंझे रहे ज्लासिफिकेशन क्यों रहे ज़े क्राइटीरिया है कशा और बेस्केली डिफ्रेंशीयेशन वर ठीक है मंझे तैंचतला फरक काया है तो उड्वकुन आपन तैना सिमेट्री हाँ छो फरक नेम का कि ये डिफरेंसियेशन मजे वेगविगड़े पनावर तैनना वेगविगड़ करने ततले लें तर बोडि सिमेट्री मजे थान चाथ सिमिलारीटी काया है ते लक्षाद गेटला हाँ हाँ गदा चैले मेजर फरक है मोठा फरक है खाया तर organization depends on the differences in the body structure थीक है कश्शाओ दिपेंड आहे है difference between your differences grades of organization depends upon the differences in the body structure of unicellular and multi-cellular organisms एदिक है यह सब्सक्राइबिक तांतर second point लिहा कि body symmetry काया है था ठीक है so body symmetry depends upon the similarities in the body after passing an imaginary after taking an imaginary section through a specific plane of animal bodies ठीक है second point body symmetry depends upon the similarities in the body after taking an imaginary section through specific plane of their bodies ठीक है तरहें दोन points ठीक है अमगे आता differentiation similarity यहां point clear दला ही थे आता next एक point यह आनके add करा कि grades of organization आता यह आउर तुम पहले लक्षत कहा है था कि grades of organization gives us an idea about the function performing entity of the body मंजे बगाई थे perform कुन करता है फर फर्फर्म फंक्शन पर्फर्मिंग एंटीटी एंटीटी मंजे एकादी गोष्ट ठीक है इंचा मदे tissue काम करना है एंचात फक्त सेलर्स करना है एंचा मदे सुद्धा एंचा सिंगल सेल करना एंचात ग्रूप आफ सेल करना है एंचात मग टिशू काम करतों ठीक है जानना आपन आईडिया आपाट दा आपाट दे एंटीटी विच परफॉर्म डिफ्रेंट फंक्शन इन देर बॉडी ठीक है ओके तर तेज बॉडी सिमेट्री मदे आपला कश्या से महाई थी भीट्टे क्यों कश्या चाइडिया है थे कि नेमकी ताह चाइडिया चाह बॉडी मदे आईडिया अबाट दी शीमेट्री ओ बॉडी ओडी ओफ अनिमल्स ठीक है एंडिया अबाट दी सिमेट्री ओफ बॉडी ओफ ऐनिमल्स हां सेकंड पॉंट वहां जाता ट्रोटल आप्त चार पॉंट जले ठीक है मग नंतर इटी सरड सांगा कि ग्रेड्ट ओफ ऑर्गनाज नेमली नावे शांगा प्रोटो प्लाजमीक, सेल्वर ग्रेड तैंतर टिशू ग्रेड टिशू सेल, सेल टिशू, टिशू और गन तैंतर और और गन सिस्टेम तरसच नेक्स्ट पॉइंट लिहां मग 6th पॉइंट इफेरेंट अनिमाल चो डिफेरेंट बोडी सिमेत्री नेम तो सहाँ पॉइंट तुम्हाला इते लिहाई चाहिए ओके त्राइंट नेक्स्ट क्वेशन 5 ताहिए आंसर इन ब्रीफ ठीक है थोड़के तो त्तर लिया तब गए तुम्हाला इतले जो क्वेश्चन साहिए तुम्हाला 2 मार्क साथी क्यों वा 3 मार्क साथी यह होगता द क्वेट्ट से पुश्यन् जेटाथं तती आमेदे तुमाला सभ पॉइंट्स लिएव लगतात ओके कमी पाठ्स जासति जासता झाथ पॉइंट्स भी अजर नम स्वाहिए टेक्ट्स पॉइंट्स घ्ट्रिय आंशर मिं तुमाला आ जस्व तरही सधाल करना रहे तुम्हीं प याप्टर्ज चे त्याम वढ़ी इथे मिचावर जास्ता काई बोलना नहीं ठीक है ओके तर्मक पहिला कोश्चन है बगा की गिव साइन्टिफीक एक्सप्लेनेशन अफ शारक अप्टु प्लास ठीक है साइन्टिफीक ट्लासिफिकेशन ठीक है अनिमल्स ते अशा पदती न ची ठीक है आता है सुद्धा मी तुम्हाला आए ते तूंडी सांगु शक्लोस तो परन्तु तुम्हाला मेतर्ड नेम की काया ती लक्षा ते यह मनुं लिखन दाखो तो यह मी स्टैंडर्ड मेतर्ड आया अशा पदतीने क्लासिफिकेशन जाहे ते लीला जाता ठीक है आधी सरवात मुं वर्ति लीला जाता किंग्डम ते आंतर जे छोटे-छोटे आहे दस-दस क्लासिफिकेशन पूड़े जाता ते चान अंतर ची जे यहला मनता था बेसिकली हाइरची जे छोटे-छोटे आहे मझे चींडम ला पूड़े डिवाइड के ला आए फाइलम मादे फाइलम ला सब फाइलम मादे ट्याला क्लासिफिकेशन तर आशे जे खाल-खाल ची हाईरची हाए ते आशा खाली-खाली लिया जावे लागता आणि यहला आशे जे पॉइंट्स तोन पॉइंट्स तैन्हीं असा सेपरेट करूं त्याचा पुड़े जे किंग्डाम असल टी लियाव लगता स्टान्डर मेथड ली नाची क्लासिफिकेशन ठीकाई तर ती तुम्हाला लक्षा त्यावी मणुन मी ली ला येशा आंसर तर बगाँ तुम्हाला विचार शार्क्त चा ठीक है आचे नंतर सुधा पूड़े आणखी हाइराइची जेता जसा कि आधिया है किंग्डम नंतर फाइलम ठीक है फाइलम ला डिवाड केल जाता सब फाइलम मदे सब फाइलम चा खाली असता क्यों छोटो असता क्लासेस ख्लासेस नंतर आगेन एता ओरर और नंतर जिनस जिनस नंतर स्पेसीज आणी तान नंतर जे काई ना असेल ते येता तर तुम्हाला फक्त क्लास पारेंत विचालले त्यामडे मी क्लास पारेंत लिले ले तिक है मगे आमधे गिंडम इथे दोनशे डॉटस दाइचे आंसर ल है तरह असा सिंपल है classification लियाएचे दोन मार्क साट्य कोश्यन यह उशक्त हाँ ठीक है ओके नेक्स्ट आहे भी राइट फोर distinguishing characters of phylum Echinodermata ठीक है आधा distinguishing characters मंझे का है distinguishing मंझे जे एकादा गुष्टीला इतरान पास्ट में वेगडे करता तशे यह समझाय कादी गोश्ट असा काहिते रहा है कि ही इतरान पास्ट में वेगडी आहे ठीक है तरह अशे जे character आहे तेज बेसिकली अपने लियाए चाहिए distinguishing character ठीक है जरी question मदे असे लिए distinguishing characters लिहा ठीक है खुब काई असा मोटन आए के distinguishing मंझे भलते सल तेस characters काहिस नहीं जे तुम्हाला पुस्टकाद दिले आहे तेज characters तेज सुद्धा लियाए चाहिए ठीक है पुस्टकाद भगा खुब सारे characters दिले है त्यातले तुम्हाला जे सहा आतरी महीतिया सल लापाई जे कारण तीन मार्क चा question आतर सहा points लिना प्रिक्षित है ठीक है त्र मग जे जे points तुम्हाला सोपे आहे लक्षात्राव शक्ता सरड लियाए चे ठीक है सरड हेडिंग टाकाईचा आधी answer हेडिंग टाकाईचा की characteristics of phylum echinodorm मेटा ठीक है त्यांतर पहला point लियाए चा की calciaris points are spines are present on the body of these animals hence they are called as echinodorms ठीक है आणी छोटी-छोटी points लियाए चे खुब मोटी लियाए ची गरज नहीं ठीक है आतर हेज दे present on their body ठीक है these animals are found in ocean ठीक है their body is triploblastic use limit आता तुम्हें तीन पॉइंट्स लिव शकता भगा हां तुम्हां थर्ड जो पॉइंट दिला है तुम्हाना bilateral symmetry सुद्धा है radial symmetry सुद्धा दिखते है एकाज points मदे दिले तुम्हाना दोन पॉइंट्स करू शकता है जासा कि their third point लिय ठीक है their body is triploblastic and they are ucylomate fourth point मदे ठाका की radial symmetry is in adult and bilateral symmetry is shown in larval stage ठीक है तर अशे छोटे-छोटे points लिया है चाहे ओके ताना अंतर they perform locomotion with the help of tube feet जाला यवडास पॉइंट सुद्धा है ताना यवडास पॉइंट सुद्धा है ताना यवडास पॉइंट्धा है ताना यवडास they have good ability of regeneration they are mostly unisexual ठीक है आणि जेवा characters feature तेवा एक दून example सुद्धा लिहाई चे ठीक है example सुद्धा तुम्हीं points मदे स्टाकू शकता ठीक है ओके तर अशा पदतीने तुम्हीं है simply सांगू शकता तर नेक्स्ट कॉस्चिन है C कि distinguish between butterfly and bat with the help of four distinguishing properties ठीक है distinguish difference का से लिए तो तुम्हालाम आईतीया है दोन कॉलम्स एका कॉलम मदे butterfly एका कॉलम मदे bat एना ठीक है आता बगए आँचे character लिएना खुप सोपी है इतुन सुद्धा तुम्हीं खुप सारे points तुम्हाला मंजी मिड़ता थीते ठीक है जनरल इती तुम्हाला चार points विचार ले है तो आपन चार सांगू ठीक है आता इते सुद्धा में तुम्हाला सरड आंसर सांग तो तुम्हीं लिहुन गया पहला कॉलम करा एक butterfly चा आणि second कॉलम करा बैट चा ठीक है तर बटरफ्लाइ कोलम है कि बटरफ्लाइ कोल्ड ब्लडड और अनिमल्स तर टेज बैट बैट इस वार्म ब्लडड अनिमल्स थीक है यह आपन बगित ले बटर्फ्लाइ सेकंड पॉइंट की बटर्फ्लाइ डून प्रवीर्श कोड के तरह यह वाघ्रिष्ट कॉलन है ठीक है करते यांच भृजग पेर सफ विंग अजय कर तंद रिच लिया बाट मदे की दें तरह टो नीड़ पेर और विंग्ज सेंट ग्रफिक musi पकाएं थे सी क्यचक्र में जूलेवर यू इण सतब्रीक मैं हो ख्रछित फिर वे कीром यू क्यों के यू तर्च में चेंग सिप्ट्वाइब हो अब यू झे किरेश्ट विजद नां तोर सब्सक्रलारिंख लिग कर्या 민व मैं जुलेख जूले थे यही तोम्हें लियुकर बटर्फ ल्म्हें मच न ढतां किन पट बटरफ से ज करना साय होगा कि आती से बटरफलाइज मच लाएगज तर मच लाएग लाइगर्स प संपरे बटरौन्श जबें को लाइग वाहि टा म१ है तायां चाम पॉइंट होना कि exoskeleton is in the form of hairs or fur ठीक है sorry bat चाहिए चाहिए टेना आणी butterfly चाहिए चाहिए टेना कि kytinus exoskeleton is present around the body ठीक है next point ते अंदर आंके एक point सांगु शकता कि जसा कि अंचा मदे बगा अंचा मदे डिजीट सास्तत ठीक है त्रीयंचे मदे टे डिजीट नस्तत वी थे butterfly मदे सांगु शकता कि they do not have digits ठीक है तरी ते महमले मदे सांगु शकता कि they have digits provided with nails claws or holes ठीक है आणि एक point सांगु शकता कि example सा ठीक है लिहाई चीट आपले चारस point सोते ठीक है चार point जाले आए एक्जांपल्स उद्धा टाको शकता कि examples आहे यहाँ फाइलम मदले आणि ती थे आणि कि अचे सारके अशे एक्जांपल्स आहे ठीक है तो अश्या पद्धितीने तुम्हें यहाँ चा मदला difference जो है तो लिहु शकता चार points लिने अपेशित हो ठीक है ठीक है ठीक है ठीक ह डोHeels कोड़ा है तो कोखाहिए ज़ए तो फाइलम ऑफ्रोपोडा मदले है का यहाँ तो तुम्हा आण्सर ठीक है आर्थडरोपोडा है परांति तो या संटी तो यहाँ तो यहाँ अदे ठीक है एक्स्न आन्टि सीन खराए चारा क्यांut क्र मंतले सिंपलीवें आचे कया ने तुने पोईंट्स मद्सें लेव शकता टोब्राइब्स पहला प्याइब्स पोइंटतर सांगा कि क्यों में नर्वच और जले कॉर्च बिलंग टो दा फार्यवां पहला पॉइंट लिहा कि कोख्रोज बिलॉंग टुदी फाइलम आर्थ्रोपोडा ठीक है त्यान तर इत्यां साइन्टिफिक रिजन जाएचे ठीक है तर पहला पॉइंट जाला तर सेकंड लिहा कि कि अचान वा कि भीकोज आँ आती कोख्रोज भी नाट तो सेकंड पॉइंट लिहा कि था जोएंटाइज लिहा कि बॉडी इस ट्रीलों सथील और घ्रीक और नेक्स्ट पुलिया की बॉडिज बाइडरल सिमेट्रिकल एंड सेग्मेंटेड आणकी टाका की काईटीनस एक्जोस्केलेटन इस प्रेजेंट एड इस अल्सो यूनि यूनिसेक्शल घेज चील नेक्स्ट पॉइंट आता है सेकड्ड जो है एक लिहां की रिज़निस का आया है ठीक है तीका है पहला पॉइंटर तुम्हीं सांगित लग कि कक्रोच भीलोंग क्यारिल है ठीक है असाो इसा आतरा थर्ड पॉइंट लिहां की दिस-कर्टर्स अल्सो शोन बाइफार्ण कि वा थीज आर्डी करेक्टर्स ओ फाइलम आर्थरोबोडा ओके आनि हेंस कोक्रोच अल्सो बिलॉंग तु दा फाइलम आर्थरोबोडा ठीक है तरह अचा पद्धिन्याचा अंसर लिहाएचे नेक्स्ट क्वेशन नमबर सिक्स्ट गिव साइन्टिफिक रीजन्स ठीक है तरह पहला क्वेशन है दो टॉट्टाइज लिव्ज अन्द लैंड एज वेल आज वाटर इट कैननोड भी इंक्लास अंफिबिया जो टॉट्टाइज अहे तो जमीनी वर तसे पान्याच सुधार आतो परंथु तरी परंड तेला क्लास अंफिबिया मदे इंक्लूड केलर जात नहीं तरी परंड मैं श्यक्राइज it's 5 ओस्यक्तै वाक परंडन धाशल परंड जल्टाइज शुधार आतो आनि जमीने वर सुधार आतो अपंड साहे तंब एंफिबिया एंस बुन Kadona हाँ आपला क्वेश्चेन है पुट्या साथ आपला रीजन दाई चाहें ठीक है तो मैं फर्स्ट पॉइंट लिहा कि दो टॉर्टाइज लिव इन वार्टर आज वेल आज इन लैंड आज वेल आज अन लैंड इट कैन परफॉर्म ओनली ऑनली ऎरियल रेस्पिडेशन ठीक है जरी कासव पानय आणी जमीनेऊ दोनी ठीका न हीरा तो ट्यक है तोवहरम वर्ती है तही सथो खस साथी तर स्वाश्च गेणय साथी ठीक है तर फर्स्ट पॉइंट लिहां कि दो टॉर्टाइज लिव अन लैंड आज वेल आज इन वाटर इट परफॉर्म्स ओनली एरियल रेस्पिरेशन ठीक है फक्त हवे मदे तो स्वाज गे तो ठीक है वाइल एमफीबियंस परफॉर्म रेस्पिरेशन इन क्यों वाइल ए दोन ही प्रकर चे रेस्पिरेशन करसे तौर्टाइज वक्त वाइल एमफीबियंस परफॉर्म एक्वेल आज हूपीरेशन है ठीक है अनतर थर्द पॉइंट मजे सांगा की परम औरो हैं तॉल्टइज शो क्रिपिंग कि वा तुम्हें क्राउलिंग सेखाथ कुट्णti गया तुम्हें अज म्वाटनेल थे क्रिपिंग और क्राउलिंग मूंडटut 230 division Messenger मॉवमेंट तुम्वेंट कुल्डविंग क्राउलिंग से अज़िए हैं चैनल के सबते रोल इसे इंक्लूडएड इन टॉटाइज नॉट इंक्लूडएड इन क्लास अम्या करन तो तेंचर शर के और गारक्टर दाख्वत नहीं है मनून ठीक है चार पॉइंट जले पॉइंट लिना अपिक्शित है करने हां दोन मार्ग सा क्वेश्चन है मनून त्यानां तर सेकंड कोश्चन है कि अवर बोड़ी इरिटेट्स इफ इट कमस इन कॉन्टेक्ट विद जेली फिश ठीक है आपनी इरिटेट्स होते जेवा ती जेली फिश चा कॉन्टेक्ट मदे ते वह ठीक है इरिटेट मंजे तुम्हीं खाज लागने मनुशकता कि वह एक प्रकार ची चूर चूर भाजने जे मनततना ते असता बेसिकली इरिटेशन होने तर आपन जेली फिश चा कॉन्टेक्ट मदे जेली फिश ठीक है तर तुम्हें सांगा कि त्यांचा मदे कुटले सेल ससता जैकि आहे निडो ब्लास्ट ठीक है त़ सर्वात आजी तर सांगा कि फस्ट पॉइंट यातव लिहा मग कि जेली फिश हैस पेशियलाइज़ छ्यो झियो पीओ सिर्षव स्टिंगं स्टेक्चर्ट्यर्ण करब स्टिंग इच जैलिफीश सब्सक्राइब था धिंग इंग मांन गोली सेंग हुआ जैलिफीश सब्सक्राइब था उने ने युद था स्टोछर ब्रत शान उत्प पेचलना स थुपॉ structure, are nidoblast cells Okay this stinging stinging structure that these are nidoblast cells bearing tentacles present around the mouth second point okay third point lean tentacles are useful for capturing the prey where as nidoblast inject toxin in the body आप दो प्ले वाड़ी ऑप दो प्रे मंझे शिका तर निडो ब्लास्ट का घलता टॉगजीं इंजेक करता टॉगजीं तीक जहर क्यों वीश्ट चलापन मनत त्यासत है तर आता है तोगजीं इंजेक के लिए मोडे अपने लए ती इरेटेशन होता त्यक्त है तो पहला पॉ प्रेय वेरास निटो ब्लास्ट इंजिक्ट टॉक्जिन इन बोडिय अप प्लेय और वेन अधा साथ पोइंट लिया कि वेन human body comes in contact with the jellyfish okay comes in contact with the jellyfish toxins are released into the body ठीका जब ते तर्च करत ते वही टॉक्जिन मग प्रेय चाहा मंझे आथा यूमन बोडी चाहा करना आपन तेला टच के लागे मनग वेन यूमन बोडी कमस इन contact with the jellyfish toxins are released into the body and hence we feel irritation ठीक है तरहा जाला second point एजाला answer ओके तरहा नेक्स्ट सी आहे कि all vertebrates are coordinates but all coordinates are not vertebrates ठीक है आधी तरह question बरोबर नेम का समझुन गया कि काई सांगाई चाहे ठीक है यहाथ असम अचला है तुम्हाला कि जे सर्व vertebrates साहे ती coordinates साहे परन्तु सर्व coordinates से वर्टीब्रेट नाहीं कसर ते लक्षर गया था ठीक है तो तुम्हाला आहा फाइलम कॉर्डेटा माई थी ठीक है फाइलम कॉर्डेटा जात है विग्विगर सब फाइलम से ता यूरो कॉर्डेटा सिफेलो कॉर्डेटा आनि वर्टीब्रेटा ठीक है तरह ता हाजो फाइलम है कॉर्डेट या लाज बेसिकली दोन भागान मदे डिवाइट के लगेला है ठीक है एक आहे इन वर्टीब्रेट्स है ओके इन वर्टीब्रेट्स आनि दूसरा है वर्टीब्रेट्स है ठीक है आता इन वर्टीब्रेट्स आनि वर्टीब्रेट्स वंजे कुठले ते लक्ष ठीक है ओके मग आता दर तुम्हीं बगा जे कॉर्डेटा है त्याना है तीन सब फाइलम मदे डिवाइड के लगेला है ठीक है तर आता इन वर्टिब्रेट्स मझे जानचा नोटो कॉर्ड आए अशेकुटल्या है तर ते आहे मग यूरो कॉर्डेटा आनी सिफैलो कॉर्डे नारे तैंचा कड़े वर्टिब्रोल कॉलम आहे ठीक है तर वर्टिब्रोल कॉलम असले आमड़े ते जाले मग वर्टिब्रेट्स मग आता बगा जे वर्टिब्रेट्स साहित ते कॉर्डेट मधी एना रच कॉर्डेटा मधी एना रच बरोबर मझे आल वर्टिब्रेट्स डा है तो वर्टीब्लेट असुषी सकतो कि वर्टीब्लेट नसुषी शकतो करन films अव् अपना है कटके तो एक यह उना था छत्त रहें की कॉर्डेटर वेर्टिय। असुषी शकतो कि नसुषी है पर trade देखें कि प्र hm अर्ँ वर्टीब्रेंटिमे चाह थे कोडراट आर पर्रम सर्वकोरडटिमे नहीं थिखे इतने सुद्धा सर्व कोडरेस और साहित हैं है मिइतने तुमंद्त 164 शांगा कि जो kore data है त्यामध्य दोन टाइप से तर ठीक है तो मग सग्ड़ाद पहला पॉइंट लिहा कि phylum kore data has invertebrates as well as vertebrates ठीक है त्यान अंतर second point संगा कि invertebrate अनि vertebrate मध्य कुटले यह तर ठीक है so invertebrate second point लिहा कि invertebrate includes euro kore data sub phylum euro kore data and जबफाइलं सिफैलो कॉरट्ट एक है रोके सेकर्ड पॉइंट की इन वर्टी करेट्स के इन वर्टी क्वरेट सैज नोटो कॉर्ड वायल वियर आज वर्टी क्वर्टी में वर्टी कॉलम् ठीक है, थर्ड पोइंट सांगा, invertibrate has notochord whereas, vertebrates has vertebral column थांतर नेक्स पोइंट आंकिक्ट में और कोरी शकता है, कि therefore, vertebral column is present only in vertebrates and is absent in invertebrates, hence therefore, कियो है? Hence, all vertebrates are quadrates, ठीक है, all vertebrates are quadrates, बट all quadrates are not vertebrates टिक यहाँ जारा शान्त पढ़े समझुन गया यहाँ कॉस्चन ला अन्य तरा नतर आचा आंसर लिया जाँ समें सांगीत लेता सथ कोड़ेट्स है त्यांचा मदे नोटो कोड़ आए ठीका हाच त्यांचा मदले एक मूठा फरक आए तर बैलान ग्लॉस आपले माईते कि अच्छा मदे पहले नोटो कोड़ दिसला तो ही अर्ध्या भागाता तो ता अनि मुद्णोस त्याला कनेक्टिंग लिंक्स हो दा मटल तो है तरहां सब्सक्रायक कि नोन क्रेट्स दू नोट रहां नोटो कोड़ ओके फईला पंट मदे रहां तरहां सेकंड पॉइंट लिहा कि बैलन ग्लॉस इस अनिमल वीच है नोटो कोड अली फक्त प्रोबोशाज जो रीजन आहे ये वरण भाग तेया तर्फ फक्त नोटो कॉर्ड आए ठीक है त्यान तर्फ नेक्स्ट थर्ड पॉंट लिहा कि बट्ट बैलन ग्लॉस बिलोंग तु दफाइलम हेमी कॉर्ड डा ठीक है विची इस फाइलम ओफ नौनट पॉर्ड एट्स ठीक है जो कि नौन कॉर्ड एट च Chordates है notochord, second point कि Balanoglossus is an animal which has notochord in proboscis region only, ठीका है proboscis region only and then third point हांगा कि Balanoglossus belong to the phylum hemichordata which is which belongs to the non-chordates which belong to non-chordates, hence Balanoglossus shows characters of both non-chordates as well as chordates, therefore Balanoglossus is a connecting link between non-chordates and chordates, ठीका है, ठीका है, ठीका है, ठीका है, तर नेक्स्ट ई आहे, body temperature of reptiles is not constant, reptiles body temperature constant नस्ता ते, बदलत अस्ता, का बर, ठीका है, ठीका है तुम्हीं एउज आनी mammals बगाल यान से temperature constant नस्ता काबर कारणते warm-blooded आहेत, मनुन, तर ते, जे reptiles हाहेत, तहाँस बड़ी temperature constant नस्ता चाबर रसते cold-blooded आहेत, थांग रहो को कुल्ध एम्हित बाड़ेड़ेंए मालो फ долго मुल्यप मुल्यप अनिमाइ रेप्टाइलो पड़ेड़े भी पामुल्ध NFC1 अनिवसरी पामेंश सप्राइल मैं नु पिटेको बाड़ locking उड्मेश इतंड अवन सो ने बोर्टी तेंपरेचर उस नाइक हाव था तो आवर साँव आटैन्परेचर तेंपरेचर थिए Chance Father आउट सालय मेल कान चो डियो आपको सेंफर सोब्सक्रड चैन्जर्ट survives ठीका को सब्सक्राइब अज्टोरे साले जाथ कॉंस्टन्ट ठीक है तरहे अच्छा पदेतीन तुम्हीं लिहाईचा है ओके त्याना तरह क्वेश्चन नंबर सेवन आंसर दे फॉलाइंग क्वेश्चन्स बाइ चूजिंग करेक्ट ओप्शन्स ठीक है तरह आंसर ओप्शन करेक्ट जया है त्या अपले सिलेक्ट कराएच सो विच स्पेशल सेल्स अर प्रेजेंट इन दी बॉड़ी ऑफ स्पॉंजेस पोरिफेरा ठीक है तरह अच्छा मदे असता कॉलर सेल्स ठीक है अपने बगितला है त्रांसरा है कॉलर सेल्स सेकर्ड भी विच आप फॉलाइंग एनिमल्स बॉड़ी शोज बाइलाटरल सिमे अर्थ वार्म शो करता है ठीक है आता है क्यारेक्टर तुम्हीं पुस्त का दिल्या है ती तुन बंगा ठीक है त्यात एक्स्प्रेंट करने साथ का सकाइस नहीं सी यह है विच आप फॉलाइंग एनिमल्स कैन रिजेनरेट इस ब्रोकन पार्ट इस ब्रोकन बॉड़ी पार ट्रांसर आए स्टार फिश चारन चामदे रीजेनरेशन ची एकसीटी असते अपने बगित लें बैट इस इंक्लूडटेट इन विच क्लास तो बैट आस थे मैं मेलिया वडे टिक है मैं मैं लिया सो आंसर इस मैं मैं लिया ओके तरन नेक्स्ट कॉस्ट्यन है गंप्लीट फोलोइंग चार्ट चार्ट दिला है जात तुम्हाला इथे जर्म लियर आने फाइलम ठीक है आता बगाँ चार्ट इथे पुस्तकात असा अला है एक्जाम मझे तुम्हाला असा चेनार असा काही नहीं तुम्हाला बॉड़ी सिमेट्री सुद्धा यह शक्त क्यों इतर बॉड़ी क्याविट्प!! बॉड़ी क्याविट्री कशिए आने जर्म दोल मेर चासित क्याला असा इंध़्यक हिसे डाएकलों फ्युक्द्र इसलस हंसे तरे बॉडद आधार क्यों इसलसले किकल हो फिल करूक आज़़। तुरु पोलील टाइ साथी बोडी काविटी तर अपसेंट आसते जर्म लेर सुधा अपसेंट थे ऑके यह त्यांतर फॉलाइवा कहरेक्ट्र दिले थे प्तुणि तुम्हाला फाइल मोड़काईचा था था बोडीकाविटी अपसेंट जर्म लेर टृपलो ब्लास्टिक तर प्लाटे यहां प्लाटे एलमेंटेस ठीक है आता है क्यारक्टर वगेटे सर्व आपन स्टडी के लिए ठीक है त्यां मुड़े इते त्यां नमी आणखी डिसकस करना नहीं त्यांतर फाइलमें आजिए असके यहां जर्म लेर ट्रिपलोब्लास्टिक एते आणि आरत्रोपो तुम्हादाज लिए और लिए त त्यार दिट् Онवाद एकन उल्न माध यह थे तहीं क्यार दिल र этना सेंट तुम्हाला लक्षत रहाता ते समें लिए शकता टाइप आज़ने साइकलो चुम्हाला बगाता क्राइक्टर एक पहिला क्राया यह कि माउट जॉलिएस माउट फ्रोवाइड़ेड इप सकर हमें इतनु ऑन आ आपसेंट आता है कुणा मधिस नाई तर्स तुम्हीं लिव शकता ठीक है एक्जोस्केलेटन इस कार्टिलाजिनस एंडोस्केलेटन ठीक है राता है इते पाइसेस मधी सुद्धा असता त्या मोड़े अशे करेक्टर नकालिव जे आंचा साथी साहे फक्त तशी लिया जासा एक्जांपल तुम्हीं की कुटला ही लिव शकता तर्थ अंफिब्यांस मदे एरियल आणी एक्वाटिक रेस्पिरेशन ठीक है एरियल एज वेल एज अक्वाटिक रेस्पिरेशन करेक्टर एक्जांपल फ्रॉग तर्थ भेल भेले तो मैं में लिया मदी सोग टाइप होन तर्थ तुम्हीं दुनीग लिव शकता कुटले पोले कलो फ्रॉग जाहते एक्वतिल या शुद्धा ये पाइसेश सुद्धा येता ठीक है जी पाइसेश आवय पाइसेश चुद्धा अनि त्यसा एक्जांपल फरादीश आधी तीता आ आपन गेत लनाई रेप्टाईल टाको शकता कारण एक्जाम बदे तुम्हाला हेच ये नारा सकाई ना एक्जैक्ट ठीक है तो ते सुद्धा तुम्ही लिव शकता त्यानतर स्केच लेबल एड़ क्लासिफाई आता इते डाइग्राम काड़ाई चाहे मी तुम्हाला काड़ून दाखून माजी प्रैक्टिस करून काई होनार नहीं तुम्ही जितके अंदा काड़ाल तुम्ही जितके अंदा प्रैक्टिस कराल त्या उड़ी तुम्ही सांगली प्रिपरिशन होनार ठीक है सगड़ तुम्ही काड़ून भगा सगड़ पुस्तकात लास डाइग्राम आहे तुम्ही लेबल सुद्धा टाड़ू शकता ही थे मुझे लेबलिंग फक्त नावस द्याई छाइए अनना आता हर गा तुम्हाद डाइग्रामच्या ग्वस्टि ऐतु ना तो दोन मार्क साथी एतो ठीक है । न्मार्क साथी एतो एक्जामम अधे कुठली डाइग्राम हसो तुम्हाद गरज musi तेविच्ट की टीक है करने डायगराम ला तो दोन हांक हाल सभी यदोवड़ मार्क आना सथा तुम्शा अस तो लेलेबलिंग ल थीक है तुम्हे ती देजल चसरा और डिपेंड असता समस्ता पाई जए नेमकी द्यागराम असा क्या है तेल केसे लेखी डाइगराम आई तो पुर्णा बैट यह थी डाइगराम आ यह तो गोड़ा कर दाल्यानि अत्व signature नका करो है तो प्रत्तिक नावा ला अर्द अर्द मार्क टोटल दीड मार्क टीक है आने डाग्राम ला अर्द अर्द मार्क तो पर अर्द मार्क सस्ता तो रादा है तुम्हीं जितके प्राक्टिस करा तेवडी चांग ने तुम्हाला है जमना ठीक है तरहा चाप्टर मा गिएथे संपता है एक्जसाइज सुद्धा याद तुम्हाला काई डावट सस्तिल काई नसल समझल ला क्यों काई क्वेरी जस् रखता ठीक है आणी चानल ला सब्स्राइब जा नसल के ला पहले अन्दा बेट देते साल तर प्ली चानल सब्स्राइब देखिल करा तुम्हां मित्रान सुबद देखिल शेयर करा आणी वीडियो लाइक सुद्धा करत चला ठीक है तो थैंक्स पर वाचिंग सी यू नेक् बेस करता